Hi guys, welcome to Oliveboard. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग बढ़िया होंगे। और मैं सौरभ आप सभी लोगों का क्वांट फैकल्टी। गाइज एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आप तक पहुंचानी थी ये इन्फॉर्मेशन कि आपका जो दिल्ली पुलिस वाला था सीपीओ का एग्जामिनेशन 2020 वाला, उसका फाइनल रिजल्ट आ गया है, मतलब फाइनल मेरिट आ गई है। वो बच्चे जो अब सेलेक्टेड हैं, ठीक है, एज अ सब इंस्पेक्टर, उनका फाइनल कट ऑफ के बारे में आ गया है, ठीक है, कितने कैंडिडेट थे और किस किस आ, जो आपके पोस्ट हैं उनमें सिलेक्शन हुआ है। तो आज ही का 15 जुलाई का आपका फाइनल रिजल्ट है। आप यहाँ पे देख सकते हैं sub inspector in Delhi police and C A P F examination final result आपका डिक्लेयर हो चुका है। अगर ये आप राइट अप यहाँ से ओपन करके ओपन करते हैं तो ये राइट अप आपका कुछ इस तरह से यहाँ पे ओपन होगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। जो आपका रिजल्ट आया था 30 मई को आया था 2022 को, ठीक है, और लगभग थर्टी था थ्री थाउजेंड सिक्सटी कैंडिडेट सेलेक्ट करे थे, ठीक है, वहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और अब ये फाइनल आपका रिजल्ट आ चुका है, ठीक है, ये आपका फाइनल रिजल्ट आ चुका है जो अब फाइनली सेलेक्ट हो चुके हैं, ठीक है, और उनको यहाँ पे पोस्ट क्या क्या मिली है उसका पूरा यहाँ पे डिटेल आपका दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये पोस्ट कोड है A B C D E F, ठीक है, जैसे कि ए वाला है sub inspector in Delhi police, फिर उसी तरह आपका कोड बी है B S F border security force में सब इंस्पेक्टर, फिर सी I S F है central industrial security force, central reserve police forces, Indo Tibetan border police force और सशस्त्र सीमा बल SSB. तो इनमें जितना सबकी रिक्रूटमेंट SSC कराता है सब इंस्पेक्टर की, तो आपका ये पूरी पोस्ट यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। यहाँ पे अगर कैटेगरी वाइज थोड़ा सा देखा जाए तो 131 फीमेल यानी कि महिलाएं, लड़कियां, 131 फीमेल कैंडिडेट आपका यहाँ पे रिक्रूट करी गई हैं। एससी कैटेगरी से 20, एसटी कैटेगरी से 9, ओबीसी से 30, ईडब्ल्यूएस से 13, यूआर से 59 और टोटल 131 आपका यहाँ पे वैकेंसीज फिल करी गई हैं फीमेल के द्वारा, ठीक है। और यहाँ पे जो है 9 ओबीसी की लड़कियां हैं और 2 ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की हैं जो यूआर कैटेगरी से यहाँ पे क्वालिफाई करी हैं, ठीक है। और यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपका ब्रेकअप दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे पोस्ट वाइज यहाँ पे देख दिया है category wise breakup of female candidate selected for the post of sub inspector along with cut off details, ठीक है। तो यहाँ पे कट ऑफ डिटेल दिया है टोटल मार्क्स का यहाँ पे, ठीक है, कि अगर आपका पोस्ट ए के लिए sub inspector in Delhi police 8 vacancy थी, 8 फील्ड हुई है, टोटल मार्क्स जो गया है आपका 288 पॉइंट यहाँ पे ये लास्ट, मतलब ये है आपका लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट, यानी आपकी फाइनल कट ऑफ यहाँ पे गई है और ये उनकी डेट ऑफ बर्थ है जो फाइनल सेलेक्टेड कैंडिडेट है, ठीक है। पेपर 2 के यहाँ पे मार्क्स है। पेपर 2 आपको पता है इंग्लिश का होता है, ठीक है, इंग्लिश का जो आपका 200 नंबर का पेपर होता है उसके फाइनल मार्क्स यहाँ पे आपके दिए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग कैटेगरी जो है आपका, है ना। और ये कैटेगरी है जैसे कि आपका यहाँ पे 0 कैटेगरी हो गई, 1 2 कैटेगरी हो गई, 9 हो गया, ठीक है। तो जैसे 9 आपका जनरल कैटेगरी हो गया, है ना, ओ वाला कैटेगरी आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो गया। तो ये सारे जैसे जनरल का सबसे ज़्यादा 311, ये 9 नंबर जो कैटेगरी कोड होता है वो जनरल का होता है।
यू ओ वाला हो गया ईडब्ल्यूएस का, ठीक है। तो ये आपके कैटेगरी वाइज वन जो हो गया ये आपका ओबीसी का हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपके कैटेगरी यहाँ पे कोड दिए हुए हैं और उसी तरह से आप पूरा देख सकते हैं सी डी ई तक आपका जो भी कैटेगरी वाइज यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। ए बी सी डी मैंने बताया ना, ये आपके पोस्ट के कोड है, तो ये पूरा इनका कैटेगरी वाइज आपका यहाँ पे दिया हुआ है, देख सकते हैं। सिक्स नंबर जो है आपका ओबीसी है, ठीक है, सॉरी सिक्स नंबर वाला आपका जो है कैटेगरी कोड वो ओबीसी का है। फोर नंबर आपका ओबीसी फॉर दिल्ली ओनली है, जीरो ईडब्ल्यूएस है, नाइन यूआर है, ठीक है। तो सभी का आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका पोस्ट दिया हुआ है, ठीक है। चलो यहाँ पे अगर हम और देखें, यहाँ पे अगर हम और देखें तो थोड़ा सा यहाँ पे 1422 मेल कैंडिडेट है, ठीक है, जिनका अपॉइंटमेंट हुआ है sub inspector in Delhi police में, ठीक है। तो यहाँ पे appointment sub inspector in Delhi police में आपका मेल कैटेगरी का दिया हुआ है यहाँ पे थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ पे ओपन लगभग टोटल 73 वैकेंसीज थी sub inspector in Delhi police की, ठीक है। टोटल यहाँ पे 82 लोग आपके यहाँ पे सेलेक्टेड हैं, ठीक है, फाइनली। और यहाँ पे आप देख सकते हैं उनका कैटेगरी वाइज आपका यहाँ पे जो है कि कितनी कैटेगरी से कौन कौन सा आपको यहाँ पे मिला है। इलेवन ओबीसी से और टू ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट क्वालिफाई करे हैं यूआर कैटेगरी से, ठीक है। चलिए यहाँ पे, और यहाँ पे अगर सब इंस्पेक्टर इन सीएपीएफ का देखेंगे तो यहाँ पे 139 ओवरऑल सॉरी टोटल आपकी 1342 वैकेंसीज थी और जो कैंडिडेट रिकमेंड किए गए हैं वो 1340 किए गए हैं, ठीक है। टोटल 1340 कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं, ठीक है। 100 ओबीसी से 31 ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट से यूआर कैटेगरी से यहाँ पे क्वालिफाई करे हुए हैं, ठीक है। और उसी प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं category wise breakup of male candidate selected for the post of sub inspector along with cut off details, ठीक है। तो ये पोस्ट वाइज आप देख सकते हैं पूरा, है ना, यहाँ पे कैटेगरी वाइज की कितना गया, जैसे ईडब्ल्यूएस का 321 गया है, ठीक है। और उसी तरह अगर कैटेगरी कोड हम नाइन देखें पोस्ट ए के लिए, ठीक है, ये देखिए तो यहाँ पे आपकी अच्छी खासी यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिली है, ठीक है। तो यहाँ पे कैटेगरी के बाद भी यहाँ पे सब कैटेगरी आपकी दी हुई है, ठीक है। सब कैटेगरी जो है वो जनरल कैटेगरी से किसका है, special category of ESM ex serviceman की यहाँ पे स्पेशल कैटेगरी दी गई है यूआर से। स्पेशल कैटेगरी जो थ्री स्टार लगा है मतलब ये आपका एक्स सर्विसमैन के लिए है, ठीक है। थ्री एक्स सर्विसमैन के लिए है और three star special categories of ESM का आपका यहाँ पे कट ऑफ दिया है। तो ये जो नाइन है ना, नाइन नंबर यहाँ पे थ्री और थ्री स्टार आपका एक्स सर्विसमैन का दिया हुआ है यूआर कैटेगरी से और आपका फर्दर सब कैटेगरी कोड यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये फाइनल आपकी यहाँ पे वैकेंसी यहाँ पे दी हुई है। तो कॉन्ग्रेचुलेसन्स गाइस, जो भी बच्चे यहाँ पे कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं, आप देख सकते हैं पूरा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे पहला आपको पेपर, दो पेपर होते हैं। पहला पेपर आपका 200 नंबर का होता है जिसमें 200 सवाल करने होते हैं डेढ़ घंटे में, और सेकंड पेपर आपका जो होता है वो आपका इंग्लिश का केवल पेपर होता है 200 नंबर का, 200 सवाल दो घंटे में आपको करना रहता है, ठीक है। तो लगभग लगभग यहाँ पे पूरा ये आपके सामने डिटेल है, ठीक है। और यहाँ पे detail marks of the selected and non selected candidates ये अवेलेबल हो जाएगा वेबसाइट में 22 जुलाई से, ठीक है। 22 जुलाई से आप 12 अगस्त तक ये पूरा डिटेल इनका देख सकते हैं, डिटेल्ड मार्क्स सभी सेलेक्टेड और अनसेलेक्टेड कैंडिडेट, जो भी सेलेक्ट हो गए वो भी अपने फाइनल मार्क्स देख सकेंगे और जो अनसेलेक्टेड कैंडिडेट है वो भी अपने फाइनल मार्क्स देख सकेंगे। तो कॉन्ग्रेचुलेशन सभी उन बच्चों को जो कि यहाँ पे क्वालिफाई करे हैं आज यहाँ पे आ, अपना।
SSC CPO final sub inspector. तो भैया खुशी का माहौल है, है ना, मिठाई उठाई खाइए, मौज करिए और कॉन्ग्रेचुलेशन एक बार सभी लोगों को, है ना। जो भी बच्चा ये वीडियो देख रहा है और वो सेलेक्टेड है तो मेरे भाई बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन आपको, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, मिलेंगे अगली वीडियो में। Take care, bye bye, have a nice day.